हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपका हमारे चैनल पर विजिट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। पिछली वीडियो में हमने क्या देख लिया था? हमने देखा था गंधी बग और उसे हमने अच्छे से देखा, समझा और कैसे क्वेश्चन आते हैं उसको भी जान लिया। आज की वीडियो में हम देखेंगे Sugarcane Leafhopper. और रही बात इसके क्वेश्चन आने के तरीके की, तो सेम टेक्निक है। या तो आपसे पूछ देगा कि Sugarcane Leafhopper के morphology, life cycle, damage to crop और प्रिवेंशन और कंट्रोल बताइए, या तो कुछ इस तरीके से पूछ सकता है कि इसका साइंटिफिक नाम पूछकर और उनके बारे में यही मार्फोलॉजी, लाइफ साइकिल और ये चीज़ें पूछ देगा और ये किस तरीके से आपकी फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं ये पूछेगा। तो सिंपल सा क्वेश्चन का तरीका है, इसीलिए इनके आने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हैं। और राइस वाला तो माफ़ कीजिएगा, और जो आपका राइस वाला है वो तो काफ़ी बार पूछा भी गया है, इसीलिए कहा जाता है खाना खा के वीडियो नहीं बनाना चाहिए, नहीं तो दिक्कत होती है। चलिए आज की वीडियो में तो हम सबसे पहले जानते हैं कि इसका साइंटिफिक नेम क्या है। इसका साइंटिफिक नेम होता है पायरिला परप्यूसिला, ठीक है, परप्यूसिला, पी यू प्यूसिला, इसीलिए आपको पढ़ने में दिक्कत ना हो, ऐसे ही रिपीट करिएगा, पायरिला परप्यूसिला, ठीक। तो आइए हम एक बार इसके सिस्टमेटिक पोजीशन को देख लेते हैं। तो वही आपका सेम चीज़ है, phylum Arthropoda, class Insecta, order Hemiptera, family Lophiidae, genus Pyrilla और स्पीसीज आपकी परप्यूसिला, ठीक है। तो ये आपकी क्लेरिफिकेशन हो गई। अब बात करते हैं हम इसके बारे में कि ये क्या करते हैं। तो आपको पता है, जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है, Sugarcane Leafhopper, यानी कि ये शुगर कैन पे मोस्टली जो इनका फेवरेट प्लांट होता है, जिस पे ये रहना खाना पसंद करते हैं, वो आपका शुगर केन है। लेकिन इसके अलावा भी और भी प्लांट्स पे रह लेते हैं, जैसा कि हमने अभी-अभी गंधी बग को पढ़ा था और वहाँ पे हमने जाना था। हाँ, उससे पहले एक बहुत ही सीरियस मैटर पे आपको जवाब दे दे, याद आ गया है तो दे ही दें। देखिए, कुछ लोगों का मैसेज आया हुआ है, आपके सामने शो कर रहा है। उनके कहने के अकॉर्डिंग हमने पिछली वीडियो में बायोस्टैटिक्स में हमने उनको हल्के में ले लिया। अगर उन्हें ऐसा लगता है तो उनसे हम माफ़ी मांगने के लिए तैयार हैं। लेकिन, लेकिन ज़रा आप ध्यान से जाइएगा, पिछली वीडियो को ध्यान लगा के सुनिएगा। उसमें मैंने ये कहा है कि मेरी छोटी सी लाइफ के छोटे से एक्सपीरियंस से जो मैंने देखा है, मैं अपनी पर्टिकुलर बात कर रहा, पर्सनली बात कर रहा, मैंने जो देखा है, मैंने जब देखा था तो लोग ऐसे थोड़ी थोड़ी सी भी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन आने पर उसे छोड़ दिया करते थे, लड़के और लड़की दोनों। खासकर मैंने लड़की देखी थी, यानी कि बच्ची देखी थी, तो मैंने उसके अकॉर्डिंग बात कही। बाकी जो मेरी पर्सनली ख्वाहिश है वो आपको उस वीडियो से पता चल रही है कि मैं आपके लिए फोर्स कर रहा हूँ, आपको प्रमोट कर रहा हूँ कि आप उस चीज़ को ना छोड़ें।
तो कृपया करके बात पहले ध्यान से सुन लें, वरना मेरी 35% फीमेल ऑडियंस से मैं माफ़ी मांगने के लिए तैयार हूँ अगर उनको मेरे द्वारा बोली गई बातों से अगर किसी प्रकार के दिक्कत हुई हो, ठीक है। बाकी मेरे दिल में आपके लिए क्या है वो मैंने आपको बता दिया। मैं तो खुद ही ये चाह रहा हूँ कि आप उसे ना छोड़ें और आप वीडियो पीछे जाकर अच्छे से बार-बार जितनी बार चाहे देख लीजिएगा, भावना समझ आ जाएगी। चलिए, तो उम्मीद करते हैं आपको बात पसंद आएगी। नहीं पसंद आएगी तो बताइएगा, हम अगली वीडियो में कुछ और ट्राई करेंगे। और क्या कर सकते हैं आपको। क्या है कि हमारे कही गई बातों को आप किस मायने में लेते हैं ये हमें नहीं ना पता चलने वाला। हम तो वीडियो के इस पार बैठे हुए, आप फ़ोन के उस पार से देख रहे हैं, तो कहाँ पता चलेगा। तो चलिए आइए आज के टॉपिक की बात करते हैं, बाकी देखा जाएगा। तो सबसे पहली बात तो यही उठती है कि ये कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं। तो नॉर्मल सी बात है, ये जो आपके Sugarcane Leafhopper हैं या कह लीजिए जो इनका साइंटिफिक नेम है यानी कि पायरिला हैं, ये आपके पूरे भारत में पाए जाते हैं। लेकिन जो आप मेनली आप देखेंगे जहाँ पे सबसे अधिक मात्रा में देखे जाते हैं वो वहीं पे देखे जाएंगे जहाँ पे धान, मतलब बस माफ़ कीजिएगा धान नहीं, जहाँ पर गन्ने की खेती सबसे अधिक मात्रा में की जाती है उन जगहों पर इनकी संख्या बहुत अधिक होती है। एग्जाम्पल के तौर पे उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र में ये बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं और बहुत ज़्यादा मात्रा में फसलों को हानि पहुंचाते हैं, डैमेज करते हैं। ठीक, सिंपल सी बात है। इसके अलावा और ये बिहार और पंजाब में भी देखे जा सकते हैं। बाकी अगर कंट्रीज़ की बात करें तो आपकी Afghanistan, Bangladesh, Cambodia, India, Indonesia, Nepal, Pakistan, South China, इन जगहों पर भी ये पाए जाते हैं। लेकिन हमें अपने भारत की बात करनी है तो हमें उसके अकॉर्डिंग मैंने आपको ये नोट्स दिए हैं, ठीक है। मेनली उत्तर प्रदेश में भी कहाँ, क्योंकि हम उत्तर प्रदेश में हैं तो उसमें भी कहाँ कहाँ पे होता है, तो आपका मेरठ में, मुजफ्फरनगर में, सहारनपुर में, इन जिलों में आपके बहुत एक्टिव फॉर्म में पाए जाते हैं, क्योंकि इन जिलों में धान की, सॉरी धान फिर से मुंह पे चढ़ गया है, शुगर की मतलब कि हमने गन्ने की खेती बहुत अधिक मात्रा में की जाती है, इस वजह से इन जगहों पर बहुत अधिक मात्रा में ये पाए जाते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कोई डाउट नहीं होगा। आइए, इंग्लिश और हिंदी आपको जय दोनों तरीके से नोट्स दिए गए हैं, जो भी आपको पसंद आए आप उसे एक्सेप्ट कर सकते हैं। खासकर हम ट्राई करते हैं कि इंग्लिश हिंदी दोनों दें, लेकिन एक इंसान कितना लिखेगा, तो लिखते लिखते कभी मन भर जाता है तो एक ही लिखता हूँ, चाहे हिंदी चाहे इंग्लिश।
चलिए तो ये हो गया, ये था आपका डिस्ट्रीब्यूशन कि कहाँ कहाँ पर ये पाए जाते हैं। अब बात करते हैं कि इनके होस्ट क्या हैं, या कह सकते हैं ये कहाँ पर रहते हैं, या ये कह सकते हैं ये किस प्लांट को फीड करते हैं, ठीक है, खाते हैं या रहते हैं, ठीक है। पिछली वीडियो में हमने फूड प्लांट करके एक टॉपिक बनाई थी, उसमें मैंने ये चीज़ लिखवाया था। उस समय मुझे एक प्रॉपर वर्ड नहीं मिल रहा था, आज मिल गया है।
क्या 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 क्या?
उसे होस्ट कहना काफ़ी बेटर होगा। होस्ट मतलब वो जगह जहाँ पर ये रहते हैं और वहाँ पे फीडिंग की प्रोसेस करते हैं, तो इसीलिए मैंने आज उस टॉपिक को होस्ट लिखा है, डाउट में मत आइएगा। चलिए, जो आपके पायरिला हैं, इनका साइंटिफिक नेम है, भूलिएगा नहीं। तो जो इनका पायरिला है, वैसे तो मोस्टली आपके ये शुगर कैन के ऊपर ही रहते हैं और उसी को फीड करते हैं और यही इनका फेवरेट फूड है, ठीक। लेकिन कहते हैं ना गुजारा, तो बस गुजारा ये अन्य चीज़ों पर भी कर लेते हैं, जैसे कि मक्का हो गया, बाजरा हो गया, जौ हो गया, ज्वार हो गया, बहुत सारी जंगली घासें हो गई, उस पर भी रह लेते हैं, दिक्कत उक्कत नहीं है। लेकिन हाँ भैया, मन तो हमारा अगर किसी में लगा है तो गन्ने में लगा है, यानी कि शुगर कैन में लगा है। इसके अलावा ये कुछ सब्जियों पे भी रह लेते हैं, जैसे कि आपकी लेडी फिंगर हो गई, भिंडी, भिंडी नहीं देखी, अरे वही भिंडी, आपके करेले हो गए, करेले का नाम सुना होगा ना, बिटर ग्राउड, बड़ा ही कड़वा फल है, जानते ही होंगे, क्या एक्सप्लेनेशन दे रहा मैं। और आपका कॉलीफ्लावर हो गया, यानी कि फूल गोभी। इन और भी कुछ सब्जियां हैं जिनके ऊपर ये पाए जाते हैं, ठीक है। तो मतलब ये भी इनके होस्ट प्लांट में आएंगे। चलिए टॉपिक वाइज क्लियर करते चलिए, एकदम माइंड क्लियर रहना चाहिए। और बच्चा बच्ची में सबको कह रहा, आज से मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताना ही छोड़ दूंगा, बताऊंगा बताऊंगा, लेकिन ऐसा नहीं बताऊंगा जहां भेदभाव की भावना हो, बिल्कुल बंद कर दूंगा, वरना आप लोग तो हमारा नहा धो के पीछे ही पड़ जाएंगे। तो ये आज से बंद। तो अब तक हमने दो टॉपिक देख ली, एक तो डिस्ट्रीब्यूशन, दूसरा होस्ट। अब बात करते हैं इसके मार्फोलॉजी की, इसके बनावट की, इसके स्ट्रक्चर की। आइए देखते हैं। देखिए बनावट तो कुछ खास है नहीं, देखते ही कहेंगे वाह सब सिंपल है। तीन जोड़ा पैर होता है, यानी कि छः पैर होते हैं, ठीक है। तीन जोड़े से मतलब है कि छः पैर होते हैं। एक जोड़ा आंखें होती हैं, <laughs> यानी कि दो आंखें होती हैं, वो बाहर की तरफ उभरी हुई होती हैं, ठीक है, बाहर की तरफ निकली रहती हैं। उसके अलावा सुनिए, इनके पास एक जोड़ा पंख होता है, वन पेयर आपके विंग्स होते हैं, जो इनके बैक को अच्छे से कवर किए रहते हैं। आप फिगर में भी देख सकते हैं कैसे हैं, ठीक है। और सुन लीजिए, इनके अंदर भी सकिंग माउथ पाया जाता है, ठीक है। सकिंग माउथ का मतलब समझ रहे हैं, अगर सकिंग माउथ नहीं होगा तो ये कैसे अपना चूस के अपना काम धाम करेंगे। ये भी सेम ही काम करते हैं, ये भी पत्तियों के जो रस हैं उनको चूस जाते हैं, सैप को चूस जाते हैं। ऐसे ही गन्ना के भी अंदर करते हैं, तो सेम कंडीशन है, कोई खास ऐसा परिवर्तन नहीं है। तो इनके अंदर भी सकिंग माउथ पाया जाता है, जिसे शायद पीकर कहते हैं, ठीक है, P I C K E R, picker कहते हैं, या उसे स्नाउट भी कहते हैं। स्नाउट का मतलब भी सेम होता है, थूथन, यानी कि थोड़ा बाहर की तरफ निकला हुआ मुंह, ठीक है। आप उम्मीद करता हूँ आप बात समझ रहे होंगे कि थूथन का क्या मतलब होता है। चलिए तो एक बार इसे रिवाइज कर लेते हैं। कुछ खास नहीं होता है। तीन जोड़ा पैर होती हैं, एक जोड़ा आंखें होती हैं, एक जोड़ा आपके विंग्स होते हैं, पंख होते हैं, जो आपके बैक को पूरी तरीके से कवर किए होते हैं। उनमें थोड़े ब्लॉक, ब्लैक कलर के, माफ़ कीजिएगा, ब्लैक कलर के स्पॉट होते हैं, मतलब दाग होते हैं बहुत सारे, वो भी आप फिगर में देख सकते हैं। इसके अलावा इनके अंदर सकिंग माउथ पाया जाता है, जिसकी सहायता से ये उस प्लांट के जो लीव्स हैं उनके रस को पी सकते हैं, जो आपका शुगर कैन है उनके भी रस को पी सकते हैं, ठीक है। तो ये सिंपल सी बात है। और सुन लीजिए, जो आपके इसके एडल्ट होते हैं और जो इसके निम्फ होते हैं, यानी कि जो लार्वा होते हैं, वो दोनों ही, दोनों के दोनों बहुत ही ज़्यादा एक्टिव होते हैं और आपके जाके प्लांट के जो लीव्स होती है, माफ़ कीजिएगा, पत्तियों को वो सक कर जाते हैं। सक करने में बहुत आगे हैं भैया, सक करने में नहीं, वो सक करने मतलब चूसने में बहुत आगे हैं। ऐसे समझिए इन दोनों के बीच में हमेशा कंपटीशन चलता रहता है कि ना ना बच्ची हम ज़्यादा करूँ, तू ना करो, हम करो। और अब सबसे लास्ट और मेन बात जो कि मैं सबसे अंतिम में बता रहा हूँ, इनकी हाइट या इनकी लंबाई 8 से 10 मिलीमीटर होती है, 10 एम एम तक होती है। इसके अलावा आपकी अलग-अलग किताबों में अलग-अलग देखने को मिल जाएगा, 12 से लेके 18 एम एम तक के बीच में दिया रहता है, तो उससे आप भ्रमित मत होइएगा, आप 8 से 10 एम एम ही लेके चलिएगा, आपकी किताब में यही दिया हुआ है। चलिए उम्मीद करते हैं पसंद आ रहा होगा, पसंद आ रहा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बहुत मन करेगा तो कमेंट भी कर लीजिएगा। चलिए आइए बात करते हैं अब पायरिला की। तो पायरिला का लाइफ साइकिल देखते हैं। अब लाइफ साइकिल क्या है, सिंपल सी बात है, ये जो आपके पायरिला हैं ये पूरे वर्ष पूरे साल आपकी रिप्रोडक्शन की प्रोसेस करते हैं, यानी कि प्यार करते हैं। उसके अलावा ये गर्मी के महीनों में, अप्रैल या मई के महीनों में अंडे देना स्टार्ट करते हैं, अंडे की लेइंग स्टार्ट करते हैं। एक बार में 300 से 500 के बीच में अंडे की लेइंग करते हैं। ध्यान दीजिएगा, पत्ती की निचली सतह पर, आपकी लीव्स के लोअर सरफेस पर ये अंडे की लेइंग करते हैं। एक कॉलम, सॉरी, एक रो में, एक पंक्ति में करीबन 40 से 50 अंडे की लेइंग करते हैं, ठीक है। और इसी तरीके से ये रो वाइज मतलब कई पंक्ति में एग की लेइंग करते हैं और इस, इस तरीके से ये 300 से 500 के बीच में अंडे की लेइंग करते हैं, ठीक है। मतलब ऐसे रो वाइज बहुत सारे पंक्तियों में आपकी एग की लेइंग करते हैं, शायद 4 से 5 रो में ये एग की लेइंग करते हैं और इस तरीके से ये 300 से 500 के आंकड़े को टच करते हैं, ठीक है।
और जो इनके ये अंडे होते हैं ये वैक्सी सब्सटेंस से कवर्ड रहते हैं, ठीक है। एक वैक्स मतलब पता है ना, मोम के जैसे एक सब्सटेंस से, पदार्थ से कवर होते हैं। अब बात करते हैं इनके एग्स होते कैसे हैं। तो आपके वही अंडे शेप में होते हैं, ओवल शेप्ड में होते हैं, हल्के वाइट ग्रीन या कह लीजिए हल्के ब्लू ग्रीन के कलर में होते हैं। जब ये एग होते हैं, यानी कि जब एग की लेइंग की गई होती है तब ऐसे होते हैं, हल्के वाइट ग्रीन या हल्के ब्लू ग्रीन की तरह होते हैं। लेकिन बाद में चलकर जब एग की हैचिंग होने वाली होती है तब ये आपके ब्राउन कलर में चेंज हो जाते हैं, ठीक है। मतलब हैचिंग से, यानी कि हैचिंग मतलब क्या, फूटने से कुछ दिन पहले, यानी कि उस अंडे में से निम्फ के बाहर निकलने से पहले कुछ दिन पहले ये ब्राउन कलर में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। डाउट बिल्कुल मत रखिएगा, लाइफ साइकिल आती है इसीलिए मैं आपको डिटेल से बता रहा हूँ। इससे आपकी लाइफ साइकिल इंडिविजुअल पूछ दी जाती है अकेले कि बस इसकी लाइफ साइकिल को बताइए। सो आपको क्या करना है, इस फिगर को बनाना है जो आपके सामने दिख रहा है, कोई खास फिगर नहीं है। फिगर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो हर कीड़े को ध्यान से बसा के रखिएगा अपने दिमाग में। इनके लिए एक अपने दिमाग में खास जगह रखिए। और सुनिए, गर्मी का जब दिन होता है तब ये जो इनके एग की हैचिंग है वो सात से लेके बाईस दिन के अंदर में हो जाती है गर्मी के टाइम पे, यानी कि इनके एग की हैचिंग कहीं ना कहीं आपके टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करती है। जब आपका गर्मी का सीज़न होता है तब इन एग्स में से जो आपके निम्फ हैं वो जल्दी बाहर निकल आते हैं, सात से बाईस दिन के अंदर निकल आते हैं। लेकिन ठंडी के दिनों में, शीतकालीन में, विंटर की कंडीशन में इनके एग की हैचिंग में काफ़ी टाइम लगता है, बहुत लेट होता है। इसी वजह से मैं कह रहा कि इनके एग की हैचिंग काफ़ी हद तक टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करती है, ठीक है। बिल्कुल डाउट नहीं होगा, बिल्कुल क्लियर होगा। जब इन एग्स की हैचिंग होती है ना, तो इन एग्स में से जो निम्फ बाहर निकलते हैं, जो लार्वा बाहर निकलते हैं, उन्हीं लार्वा को हम यहाँ पर निम्फ कह रहे हैं। जो निम्फ बाहर निकलते हैं वो सफ़ेद कलर के होते हैं, वाइट कलर के होते हैं, ठीक है। इसमें भी कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। और इसमें एक जोड़ी एनल टफ्ट्स पाए जाते हैं। अब आपके मन में आएगा कि एनल टफ्ट्स क्या हैं। देखिए सिंपल सी बात है, एनल का मतलब आपको पता ही होगा, गुदा। तो जो हमारा वो है उसके ऊपर टफ्ट्स मतलब गुच्छे के रूप में बाल होते हैं, ठीक है। तो इनमें वो एक जोड़ी पाए जाते हैं, यानी कि दो ठो पाए जाते हैं। और आपको फिगर में भी जैसा कि दिख रहा होगा कि ये आपके एनल है और उस एनल के ऊपर टफ्ट्स हैं, यानी कि बहुत सारे गुच्छे में बाल हैं, उनसे ये कवर है, ठीक है। तो डाउट क्लियर होगा।
स्टार्टिंग में जब ये निम्फ होते हैं तब इनमें कोई पंख वंख नहीं होता है। ये सब इनके बढ़ती हुई स्टेज में जब जब ये बहुत सारी मॉल्टिंग की प्रोसेस करते हैं ना, आपको याद होगा ना, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में देखा था कि छः बार उसने मॉल्टिंग की प्रोसेस करते हैं, वैसे ये पाँच बार मॉल्टिंग की प्रोसेस करते हैं। जब ये मॉल्टिंग की प्रोसेस करते हैं और धीरे धीरे एडल्ट में कन्वर्ट होते हैं तब इनमें पंखों का, विंग्स का डेवलपमेंट होता है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप बात समझे होंगे, बिल्कुल समझे होंगे। और सुनिए, जैसे ही ये बेचारे अंडे से बाहर आते हैं, ये निम्फ सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले खाना खाएँगे। खाना खाने के लिए जो पत्ती होती है उसी पत्ती को ये सक करके, जो वहाँ की पत्ती होती है उनमें अपने सकिंग माउथ से सक करके पहले तो पीना स्टार्ट करते हैं, खाना पीना स्टार्ट कर देते हैं, सबसे पहला काम। ठीक है, और इन्हीं के माध्यम से वो अपने अंदर ग्रोथ लाते हैं, यानी कि इन्हीं को फीड करके इनमें ग्रोथ होती है। और ये पाँच बार मॉल्टिंग की प्रोसेस करने के बाद ये आपके एडल्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं, यानी कि निम्फ से लेकर एडल्ट तक के बीच में ये करीबन पाँच बार मॉल्टिंग की प्रोसेस करते हैं और इस तरीके से ये निम्फ से एडल्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं। पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि मॉल्टिंग क्या है। मॉल्टिंग का मतलब कि जो एक लार्वा है आपका, जो हमने यहाँ पे इसको निम्फ कह रहे हैं, वो किस तरीके से एक स्टेज से दूसरी स्टेज, दूसरी स्टेज से तीसरी स्टेज में डेवलप होता है, वही आपकी प्रोसेस मॉल्टिंग कहलाती है। तो इस तरीके से ये पाँच बार मॉल्टिंग कर कर, यानी कि पाँच बार अपने स्टेजेस को चेंज करके आपके जाके एडल्ट के रूप में कन्वर्ट हो जाते हैं। ठीक है, तो जैसे ही आपके ये एडल्ट में कन्वर्ट होते हैं, उस समय स्टार्टिंग में तो ये वाइट कलर के होते हैं, लेकिन बाद में धीरे-धीरे कुछ दिनों के बाद ये स्ट्रॉ कलर में या वही आपके येलो कलर में, हल्के पीले कलर में ये चेंज हो जाते हैं। ठीक है, तो ये इनकी कहानी है। बाकी और सुन लीजिए क्या होता है। ये जैसे ही आपके एडल्ट में कन्वर्ट होते हैं तो जो इनकी फीमेल होती हैं वो फीमेल एडल्ट में कन्वर्ट होने के दो दिन के बाद ही प्यार करने के लायक हो जाती हैं, मेटिंग की प्रोसेस करने के लायक हो जाती हैं। और फीमेल जो है आपकी वो मेनली दिन के समय में ही एग की लेइंग करते हैं, अंडे को देती हैं। ठीक है, इतनी बार हम ठीक है ठीक है बोलते हैं, कभी जो ये मोबाइल पलट के हमको जवाब दी हो कि नहीं है ठीक है ठीक है मानत है, तो हर बात समझ में आ गई हमको, कभी ना <laughs> बोलता ये दुष्ट पापी मोबाइल कहीं का। जिंदगी भर देख लिया मोबाइले रह जेबा, इतना प्यार से मनई बोलत है ना कि एक बात बोलते हैं कि हाँ सुनात है, समझ में आ गया।
कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साले तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा बता रहे हैं।
और हाँ, एक चीज़ और, एक साल में इनकी करीबन चार जनरेशन देखने को मिल जाती है। जैसा कि हमने गंधी बग में देखा था, वहाँ पे एक साल में इनकी बारह जनरेशन देखने को मिल जाती थी, क्योंकि उनका जीवन काल करीबन एक महीने का ही हुआ करता था। इनका जीवन काल करीबन दो से तीन महीने का होता है। इस वजह से जो इनके एक साल में कुल चार, तीन से चार जनरेशन देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो चलिए अब आपकी लाइफ साइकिल की कहानी खत्म। अब बात करते हैं ये डैमेज कैसे पहुंचाते हैं क्रॉप को, नुकसान कैसे पहुंचाते हैं, बस उसे देखते हैं। तो सुनिए, जो इनके एडल्ट होते हैं और जो इनके निम्फ होते हैं, यानी कि बच्चा और पेरेंट, दोनों के दोनों ये आपके लीव्स को सक करते हैं, उनको चूसते हैं, जिसकी वजह से पत्तियां पीली पड़कर सूख जाती हैं, ठीक है। ये अपने अंदर से एक स्वीट, मतलब एक मीठे और एक चिपचिपे सब्सटेंस का सेक्रेशन करते हैं, जिसे हनी ड्यू कहते हैं। और इसे आपने एपिकल्चर में नाम सुना होगा। तो ये उसी तरीके का एक चिपचिपा पदार्थ का सेक्रेशन करते हैं जिसे हनी ड्यू करते हैं। और इस हनी ड्यू के ऊपर बहुत तेज़ी से आपके जो फंगस होते हैं वो अट्रैक्ट होते हैं और इनकी वजह से उनकी मात्रा बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है और पत्तियों पर काले मोल्ड हो जाते हैं, जिनकी वजह से आपके फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में कमी आती है। और अगर फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस सही से नहीं होगी तो इनके अंदर यानी कि शुगर कैन के अंदर आपका शुगर का फॉर्मेशन कम मात्रा में होता है और इसकी वजह से इनके अंदर 30 से 40 परसेंट तक शुगर की कमी हो जाती है। इनके अंदर 30 से 40 परसेंट कम शुगर का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। अब देखिए, सौ बात की एक बात, इसकी वजह से प्रॉब्लम ये होती है कि इनकी मिठास में कमी आ जाती है। कितना? 30 से 40 परसेंट तक इनके मिठास में कमी आ जाती है, यही नॉर्मल सा कहना है। अब बात करते हैं इसके प्रिवेंशन एंड कंट्रोल की कि इसे किस तरीके से हम नियंत्रण कर सकते हैं और इसका किस तरीके से हम रोकथाम कर सकते हैं। एक तो ये है कि जो इनके अंडों का समूह होता है, ये जहाँ पे ग्रुप्स में बहुत सारे अंडे की लेइंग किए रहते हैं, उनको कलेक्ट करके उनको जला दीजिए या उन पर फिनाइल का स्प्रे कर दीजिए, तो इस तरीके से उनके जो एग्स हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। एक तरीका ये है। दूसरा, आपके जो सॉइल है उसमें नाइट्रोजन की मात्रा अगर ठीक से होगी, अच्छी होगी, बैलेंस होगी, तो भी ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है। इसके अलावा जो आपके पिछली वीडियो में आपने पढ़ा था लाइट ट्रैप, उस तरीके से भी आप इनको फंसा कर मार सकते हैं, ये भी एक तरीका है। चौथा सुनिए, शुगर कैन की ऐसी किस्मों को लगाना चाहिए जो कि कीट रोधी हो, ठीक है, मतलब जिसके ऊपर कीट का कोई इफेक्ट ना हो या बहुत कम इफेक्ट हो, ठीक है। ऐसे भी आते हैं जैसे कि आपके सी ओ तीन सौ पैंसठ और सी ओ नौ सौ संतानवे यानी कि नाइन फिफ्टी सेवन, ये आपके पायरिला प्रतिरोधी होते हैं, मतलब कीट प्रतिरोधी होते हैं। इन किस्मों को आप अपने खेतों में लगा सकते हैं।
चौथा पॉइंट टू फाइव से लेकर point three five litre endrin या गामा बी एच सी को 10 लीटर मिट्टी के तेल के साथ मिलाकर उसको स्प्रे करने से भी आपका काफ़ी हद तक ये जो आपके पेस्ट हैं उनको कंट्रोल में लाया जा सकता है। और भी आपके कीटनाशक ये जो आपके सामने दिख रहे हैं, इन कीटनाशकों का प्रयोग करके भी आप इन्हें कंट्रोल में कर सकते हैं। बाकी आप लोग समझदार हैं ही। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Tata bye bye.